दोस्तों, क्या आपके पास भी 2000 के नोट बच गए हैं और आप अभी इसे जमा नहीं करा पाए हैं और आप बिल्कुल परेशान हैं और आप RBI के ऑफिस के चक्कर नहीं लगाना चाहते हैं क्योंकि ये केवल 19 rbi office में ही जमा हो रहा है और या तो आपका जो RBI का ऑफिस है जो सबसे नज़दीकी है वो बहुत दूर है, आप जा नहीं सकते हैं। तो ये दोस्तों वीडियो आपके लिए ही है। तो दोस्तों RBI ने आपको एक आसान सा तरीका बता दिया जिससे आप घर बैठे ही अपने 2000 के नोट को आप जमा करा सकते हैं और वो सीधे आपके खाते में आ जाएगा। दोस्तों तो ये प्रोसेस जानने से पहले कैसे बैठ के अपने घर पे ही जो है 2000 के नोट अपने बैंक अकाउंट में डायरेक्ट जमा करा सकते हैं, तो उससे पहले दोस्तों आप इस चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इन्फॉर्मेशन और ये वीडियो लाने में घंटों का प्रयास और बहुत ही मेहनत लगता है जिससे कि आपको सही जानकारी मिल सके। तो दोस्तों जैसा आप सभी को मालूम है कि 30 सितंबर जो था लास्ट डेट था RBI ने 2000 के नोट बैंकों में जमा करने के लिए। उसके बाद इन्होंने फर्दर इसको 7 अक्टूबर तक इसको बढ़ाया था। फिर भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास ये पैसे बच गए हैं और बहुत से लोग मुझे भी फ़ोन करके पूछ रहे थे क्या कोई तरीका है इसको जमा करने के लिए। तो दोस्तों एक तरीका है जिसे आप इसे आसानी से घर बैठे जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा आप सभी को पता है कि 30 सितंबर RBI ने लास्ट डेट तय किया था कि आप अकाउंट में अपने 2000 के नोट जमा कर सकते हैं या फिर बैंकों से उन्हें एक्सचेंज कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद भी RBI ने जो है 7 अक्टूबर तक इसकी डेट बढ़ा दी थी। फिर भी आप में से बहुत लोग हैं जो कि इन पैसों को जमा नहीं कर पाए। मुझे भी बहुत सारे कॉल आते हैं कि सर अब ये पैसे कैसे जमा होंगे, मेरा तो नुकसान हो जाएगा। तो दोस्तों 7 अक्टूबर के बाद RBI ने कहा था कि जो लोग पैसे बैंक में नहीं जमा कर पाए हैं उनके 19 जो है रीजनल ऑफिसेज में ये पैसा जमा कर सकते हैं और ये पूरे देश में जो है 19 ही ऑफिस केवल है। तो ये 19 ऑफिसेज जो है हो सकता है कि आपके घर के पास हो, लेकिन वहाँ पे भीड़ इतनी ज़्यादा है कि आप पैसे जमा करने में बहुत ही मुश्किल हो रही है, जैसा कि आप न्यूज़ में भी देख चुके होंगे। और ये पैसे केवल 10 से 2 बजे तक ही जमा होते हैं और रात से ही लाइन लगना शुरू हो जाती है। दूसरा केस है कि अगर आपके पास ये ऑफिसेज नहीं है, बहुत दूर हैं, तो आप जा नहीं सकते हैं या फिर आप जाने में असमर्थ हैं, कुछ आपको प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप घर के बाहर नहीं जा सकते हैं और ये पैसे आपको जमा कराने बहुत ज़रूरी हैं। तो दोस्तों 1 नवंबर को जो है RBI ने एक सर्कुलर लाया है और उसमें एक बहुत ही आसान प्रोसीजर बताया है जिससे कि आप अपने पैसे rbi ऑफिसेज में जमा करा सकते हैं बिना आप वहाँ गए। तो दोस्तों ये जो प्रोसीजर है इसमें क्या है, RBI ने कहा हुआ है कि आप जो है पोस्ट के थ्रू, मतलब बाई पोस्ट आप इसको भेज सकते हैं RBI के 19 ऑफिसेज में और वहाँ पे आप इसको एनवेलप में अपने पैसे डाल के और एक RBI का फॉर्म है जिसे भर के आप इसे आप 19 रीजनल ऑफिस में किसी एक ऑफिस में भेज के इस पैसे को जमा करा सकते हैं।
और उन्होंने बाकायदा इसका एक एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया है जिसे आपको भरना पड़ेगा। और इस एप्लीकेशन को भर के आप इसको जब पोस्ट कर देंगे, रजिस्टर्ड पोस्ट कर देंगे, तो ये वहाँ पर RBI के ऑफिस में पहुँचेगा और वहाँ पे नोट काउंटिंग के बाद आपके अकाउंट में इस पैसे को डिपॉजिट कर दिया जाएगा। तो देखते हैं दोस्तों पूरा प्रोसीजर क्या है, किस तरह से आप इसको भेजेंगे और क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है इसमें। तो दोस्तों जो RBI का एक नवंबर का सर्कुलर है उसका एप्लीकेशन फॉर्मेट और उनके जो ऑफिसेज़ के एड्रेस हैं जो आपके सबसे नज़दीकी होंगे, इन सब का जो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां जाके आराम से इसको कॉपी करके आप भर सकते हैं इस फॉर्म को और एड्रेस को देख सकते हैं कि कैसे भेजना है। तो इस प्रोसेस में जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो एप्लीकेशन फॉर्म है जिसे आपको सही से भरना है। और आपका दूसरा जो चीज़ है, आपका जो खाता है वो एक्टिव होना चाहिए। और तीसरा चीज़, आपका खाता केवाईसी कंप्लायंट होना चाहिए। अगर आपका खाता एक्टिव नहीं है या फिर केवाईसी कंप्लायंट नहीं है तो ये पैसे आपके खाते में नहीं आ पाएंगे। इसलिए आप अपने पैसे बाई पोस्ट से भेजने से पहले जो है इन चीज़ों को चेक कर ले कि खाता एक्टिव है और केवाईसी कंप्लायंट है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो फॉर्मेट है application for credit of 2000 bank notes into bank account. तो सबसे पहले to the regional director Reserve Bank of India. आप इस फॉर्म को प्रिंट करके भर भी सकते हैं, नहीं तो आप अपने हाथ से भी लिख सकते हैं, ऐसा कोई बहुत मैंडेटरी चीज़ नहीं है कि प्रिंट ही होना चाहिए। तो regional director Reserve Bank of India, name of the office आपको लिख देना है, जहाँ पे आपका नज़दीकी ऑफिस हो आप वहाँ पे नाम लिख दीजिए। जैसे लखनऊ है तो आप लखनऊ भेज दीजिए, दिल्ली है तो दिल्ली भेज दीजिए, आप नाम लिखिए वहाँ पे। इसके बाद application for the acceptance of rupees two thousand denomination bank notes, please accept the note as per the details for credit into my bank account. इसके बाद नीचे एक टेबल दिया हुआ है जिसमें नंबर ऑफ पीसेस स्टैंडर्ड और वैल्यू। तो नंबर ऑफ पीसेस स्टैंडर्ड मान लीजिए कि आपके पास दस नोट्स हैं, तो आप इन दस नोट को जो है यहाँ पे लिखेंगे नंबर ऑफ पीसेस स्टैंडर्ड में दस नोट और उसकी वैल्यू आप लिखेंगे बीस हज़ार रुपये। इसके बाद आप दूसरे नंबर टेबल में दोस्तों देखेंगे तो यहाँ पे आपका पर्सनल डिटेल डालना है, जिसमें कि आपको name, postal address, contact number, OVD type and email ID अगर अवेलेबल है तो ईमेल आईडी जो है कंपलसरी नहीं है, लेकिन यहाँ पे अपना नाम लिख देना है, अपना परमानेंट एड्रेस आप या पोस्टल एड्रेस लिख दीजिए जहाँ पे आप रहते हैं, अपना मोबाइल नंबर कॉन्टैक्ट नंबर में डाल दीजिए। ओवीडी टाइप, ये जो आप कंफ्यूज होंगे इसमें क्या है कि ये ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट होता है, इसमें आपको कोई एक ओवीडी लगाना है जो कि नीचे आपको दिया हुआ है कि ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट क्या क्या है। इसमें आपका आधार है, ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी कार्ड है, पासपोर्ट है, नरेगा कार्ड है, पैन कार्ड है, identity card issued by the government department, public sector units to staff. तो इतने जो आपके ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट हैं इनमें से आप कोई एक भी इस फॉर्म के साथ अटैच कर दीजिएगा। आप उस पर स्पेशली ये ज़रूर लिख दीजिएगा कि for only purpose to deposit the two thousand rupees note in bank account, कहीं आपका ये केवाईसी मिसयूज़ ना हो जाए, इसलिए ये लिखना ज़रूरी है और उस पर अपना एक सिग्नेचर ज़रूर कर दीजिएगा। इसके बाद आप थर्ड नंबर टेबल में देखेंगे तो आपका यहाँ बैंक डिटेल मांगा गया है, जिसमें name of the account holder, जिसके नाम से भी आप भेज रहे हैं, जिसके अकाउंट में आपका ये पैसा जमा होना है, आप उसका पासबुक पे जो नाम है वही नाम देख के लिखिएगा।
जो अकाउंट होल्डर होगा उनका नाम लिखिएगा, उनका पूरा अकाउंट नंबर लिखिएगा, लास्ट के चार या पाँच डिजिट लिख के मत छोड़ दीजिएगा, नहीं तो पैसा नहीं जा पाएगा। पूरा अकाउंट नंबर डालिएगा। उसके बाद टाइप ऑफ अकाउंट, सेविंग है, करंट है या किस तरह का अकाउंट है, आप इसमें डाल दीजिएगा। उसके बाद अपने बैंक का नाम डालिएगा, P N B, S B I, I O B, जो भी आपके बैंक का नाम है आप डाल दीजिएगा। फिर ब्रांच का नेम एंड एड्रेस, आपके पासबुक पे उस ब्रांच का नाम और उसका एड्रेस मिल जाएगा, आप वो भी डालिएगा। और आप लास्ट में I F S code डालेंगे। I F S code डालना बहुत ज़रूरी है, इसके बिना पैसे नहीं पहुंच पाएंगे। उसके बाद दोस्तों इसके नीचे एक अंडरस्टैंडिंग दिया जो कि एक डिक्लेरेशन है या फिर आपको ये RBI बताना चाहता है कि अगर कुछ ऐसे केसेस होते हैं तो आप इसके लिए जिम्मेदार होंगे। इन्होंने पहला जो लिखा हुआ है कि understand the note tendered by me will be subject to the examination, मतलब कि वो चेक किया जाएगा असली है या नकली है। In case any counterfeit note defected, mutilated, built up notes is are detected in my tender, these will be processed, adjudicated as per the late as per the laid down procedure and only the admissible value for the same will be payable to me. अगर आपका नोट फेक है या फिर म्यूटिलेटेड है, गंदा है बहुत ज़्यादा, या नंबर कटा पिटा है, इस तरह का है या नकली बनाया गया है, तो जो आपका जो ओरिजिनल वैल्यू होगी वही आपके अकाउंट में डाला जाएगा, बाकी आपके अकाउंट में पैसे नहीं डाले जाएंगे। दूसरा इन्होंने जो पॉइंट दिया उसमें लिखा हुआ है कि value of the admissible amount will be credited to my account on the condition that the account is fully KYC compliant. जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि आपका अकाउंट फुल्ली KYC compliant होना चाहिए, ऐसा ना हो कि वो KYC compliant नहीं है। अगर KYC compliant नहीं है तो आप उसको KYC compliant कर लीजिए, और या फिर आप मेरे पुराने वीडियो में जाके देख सकते हैं कि KYC किस तरह से भरना है या फिर किस तरह से KYC compliant किया जाता है। तीसरा इन्होंने जो केस बताया है, in case of detection of counterfeit notes in my tender the matter may be reported to the police in terms of existence statutory provision in this regard. अगर आपके नोट्स में फेक नोट्स पाए जाते हैं, नकली नोट पाए जाते हैं, तो जो प्रोसीजर है उसमें आपके तहत पुलिस में कार्रवाई भी की जा सकती है, पुलिस को इन्फॉर्म किया जा सकता है। तो दोस्तों चौथे पॉइंट में RBI ने कहा है कि RBI जो है रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा और आपने अपने गलत खाते का नाम और जो है अकाउंट नंबर दिया है या फिर आपका अकाउंट जो है KYC compliant नहीं है तो RBI इसके लिए जिम्मेदार नहीं होगा, और शायद इस केस में जो है वो आपके पैसे आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पे भेज देंगे। और जो पांचवा पॉइंट इन्होंने दिया हुआ है, all the documents declaration submitted by me are genuine and the RBI can initiate action against me in case any of the above submission found to be false. इसमें लास्ट पॉइंट जो है उसमें दिया हुआ है कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट जमा किए हैं वो सब कुछ सही है, कोई नकली नहीं है, कोई गलत नहीं है, फेक नहीं है। तो दोस्तों आप जो है ओरिजिनल और जेन्युइन चीज़ें ही भेजिएगा, कुछ इसमें गड़बड़ करने की कोशिश मत कीजिएगा, नहीं तो RBI आपके खिलाफ एक्शन भी ले सकता है। इसके बाद योर्स फेथफुली आप नीचे सिग्नेचर विद द डेट, अपना सिग्नेचर एक करके नीचे डेट लिख दीजिएगा। उसके बाद अपना नाम लिखिएगा और इसमें दो चीज़ें आपको सबमिट करनी है। एक तो जो ओवीडी मैंने आपको बताया था ऊपर लिखा हुआ था, ओवीडी कौन कौन सा है, Aadhaar, PAN, passport, voter ID card, इनमें से आप कुछ भी एक जमा कर सकते हैं।
और दूसरा जो है अपने बैंक का जो है अपना फर्स्ट पेज जहाँ पे आपका अकाउंट नंबर, नाम, एफ एस कोड सब कुछ लिखा होगा, एक कॉपी उसका लगाना ज़रूरी है। या फिर आप जो है अकाउंट स्टेटमेंट भी लगा सकते हैं अगर करंट अकाउंट होल्डर हैं तो वहाँ पे आपका अकाउंट स्टेटमेंट में नाम, अकाउंट नंबर, एफ एस कोड ये सब आना चाहिए। तो आप अकाउंट स्टेटमेंट या पासबुक की कॉपी का फर्स्ट पेज आप दोनों में से कोई एक इसके साथ लगा के आप RBI के ऑफिस में भेज सकते हैं और ईज़िली आप घर बैठे अपने पैसे जो है अपने अकाउंट में पा सकते हैं। तो दोस्तों लास्ट में एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास 2000 का नोट है तो ये अभी जो है बैन नहीं हुआ है, इसको लोग बैन बोल रहे हैं लेकिन ये बैन नहीं है, ये अभी भी मार्केट में चलता रहेगा। ये एक legal tender है, अभी भी RBI इसको बोल रहा है। अगर आप चाहें तो इसको मार्केट में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हकीकत ये भी है कि इसको कोई लेना नहीं चाहता क्योंकि इसको लेने के बाद इसको RBI के ऑफिस में जमा करने का झंझट कौन उठाएगा। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अभी इसका कोई लास्ट डेट नहीं आया है, आप इजीली जमा कर सकते हैं। और अगर आप rbi office दूर है, नहीं जा सकते हैं, तो आप घर बैठे बाई पोस्ट इसको RBI के ऑफिस में जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों इस चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।